प्यारे दर्शकों, जिवें के असी सब जान देहां कि किसे भी देश दे आर्थिक विकास विच बैंक एक एहम पूमिका अधा कर देने क्योंकि देश ते विच आर्थिक क्रियावा दा संचालन, अयोजन ते उना ते विच बादा वित दी सहायता देनाली संभव हो सकता है ते वित दा परबंध बैंकिंग सेक्टर द्वारा कीता जानदा है अज इसे ही रोल ते विच आर करनवास ते सादे स्टूडियो देविच पंजाब नेशनल बैंक दे जरनल मैरेजर सर्दारहर पाल सिंग जी सादेनाल ने इना देनाल असी बैंकिंग खेतर दे संबंध विच कुछ गलबात करांगे और इना दे बैंक देश दे आर्थ विवस्था देविच की रोल है और आउन वाले समेद विच एना दा बैंक किस तरह दियां योजनावा लेके आर्या है इस सब संबंधी गलबात सर्दाहर पाल सिंग जी नाल करांगे सर्दाहर पाल सिंग जी थोड़ा इस स्टूडियो पे चांटे बहुत-बहुत स्वागत सब तो पहले साड़ी दशकनों दसो कि पंजाब नेशनल बैंक दी स्थापना कदो हुई थांक यू डॉक्टर सित्विंदर जी पंजाब नेशनल बैंक दी स्थापना सन अठारां सो पचानवे विच लगबाग 120 साल पहला विसाकी वाले दिन लहूर दे विच बैंक स्थापत होया सी और जड़े उगे सबतंतरता सेनानी ने जवें लाला लाजपत राइजी ने झी स्थापत किता सी और पूरां सब देशी देनाल सब्देशी मूवमेंट दे विचे सब्देशी कैपिटल देनाल कुल दोला करपे नाल ए बैंक शुरू होया सी और काली परसन नौराय और सब्दार दियाल सिंग मजीटिया ए दे संचाल अकसन और लहूर दे विच अनार कली बजार दे विचे एदा पहला दफ्तर खोले आ गया और आज एक सो वी साला विचे ए बैंक वद के होने दियां छे हजारतों वद बरांचां पूरे पहरत देश काम कर रही है ने जिदे चओ सात सो वद बरांचां पंजाब दे वद काम कर रही है ने और इस बिजनेस वी में पर औली कह सादा कि 10% बिजनस, लगवग 80,000 करोड दा बिजनस, 80 पंजाब दे विच, पंजाब नेशनल बैंक दियां, ए साथ सो तो बद बरांचा कर रही हैं ने, और लीडिंग बैंक है पंजाब दा, लीडिंग बैंक होन दे नाते, बाई जिले ओ, नो जिले पंजाब नेशनल बैंक को लन जिसना तुसी दस्या कि इस बैंक दा बहुत लंबा इतिहासिक पुछोकर है और बहुत सारे सवतंतरता से ना नी इस बैंक देना अलजुड़े हुए सी मैं थोड़ी जानना चाहांगी कि पंजाब दे विच रूरल बैंकिंग दे विच इस बैंक दा कि ना को योगदान है जड़ा पंजाब नेशनल बैंक दियां बरांचा ने ओ लागवग अदे तों ज्यादा पिंडा दे विच ने जड़ा नाम ही सज़ेस्ट कर दा पंजाब नेशनल बैंक तब पंजाब तों ये बैंक शुरू है जड़ा जॉएंट पंजाब सी लाहुर दे विच उस तो बाद भी जड़ियां पहली ब्रांचा शुरू वालीयां पंजाब दे विच ए मैक्सिमम ब्रांचा ने सो पिंडा दे विचे पंजाब दे सारा हाई ख्यती बाड़िते निर पर है सो पिंडा अ बांचां साधियां बहुत अच्रा काम कर रही हैrem और जड़ी माज़े वालफब्ल, वालफब्ल, वालफभ, वालफफ, वेल्ट, मालफब्द, वेल्ट वेल्ट था है। वेह पृर्छ ऎड़ा पर पूर था अज्याल caller पंजाम आप वालफ, अने किसान थे ने बठाइएं। ठीक है जी, किसाना नो खास करके जिसना तूसे कहारे हो कि असी रूरल बैंकिंग वल विशेष त्यान देता शुरू तो ही किसाना नो जदो तूसी करजे परदान करते हो तूस संबंद विच बैंक देया कोई विशेष नीतिया ने उना नो करजा देन वास से? जिस तरह किसान दे कुल जमीन दी होल्डिंग है उदे हिसाब नाल पर एकड लिमिट बनाई जान दी है कि किनना खर्चा आंदा है उदे बीज बजाई लगी खादा लगी में लेबर लगी डीजल लगी और इदे की खर्चे आंदे ने सो पर एकड कास्ट कड़न तो बाद उदे लैंड होल्डिंग दे बेस थे उदे एक क्रिशी क्रेडिट कार्ट लिमिट बनाई जान दी है के सी सी जिनों जड़ा फेमस है उदे चिकी है जिननी उदे जमीन है उपहला रिस्टिक्टेट उन दे सी पांज लग तक फिर दस लग तक फिर वी लग तक हुनों बदा के पंजा लग तक करती गई है किसान अगर केसी सी लिमिट पंजा लग तक ले सकता फिर उदे चे किता गया के मेंगाई दी दर लगबग दस परसेंट दी स्पीड नल बद रही है और जड़े किसान नों इस साल असी तिन लग दी लिमिट क्रेडिट दी रिक्वाइरमेंट है उदी डियो डी लिमिट असी बनाने है कि अगले पांच साल नादा उदा देखके कि आज अगर तिन लाख है हर साल दास परसेंट वद दी चली जाए और पांच साल नादे विच्वबाद के समझ लो साड़े चार लाख हो जाएगी तो ले होए ने जगा जगा हर ब्लॉग दे विच एक लिट्रेसी सेंटर खोल है हर ब्रांच दे मैनेजर नो अन एग्री कल्चर अफसरा नो इननो ट्रेनिंग दिती जान दी है कि किसाना नो सिखान कि अगर ओ अकाउंट रेगुलर रखन गे ते सरकार भी इननो व्याज दे व चलाया जाए थे उदा मतलब यह है कि चार परसंट दी दारते तिन लाग दी के सी सी लिमिट किसान नो मिल रही है जियो अकाउंट रेगुलर रखे असी उन्हों इदे बारे एजूकेट कर दें के इननो रेगुलर रखो तो अड़ी लिमिट भी बद दी रहेगी हर साल तो उन्हों व्याज भी काट लगेगा ठीक है प्लस इदिच बैंक ने भी किता है कि जड़ा किसान ने ट्रैक्टर खरीदा है या कोई इंप्लीमेंट खरीदा है उन्हों वसी कैश डिसबर्समेंट भी कर दें क्योंकि यह देख्या गया सी कि जे किसान ड्राफ्ट बनवा के ल दी किनी कीमत है और चार डीलना को लिकोंके देख्या कौन नाल फ्री इंप्लीमेंट देंदा कौन काट रेट लगांदा कौन वरंटी देंदा जित्थों उन्हों ठीक रेट ते मिलेगा उत्थों ले ले उदा बिल लेकर सान्नों बैंक वज़ देदें वसी कैश डिसबर् ले लुडिया दे लेगी औना दी फैमिली दे लेगी जै कि यड़िदी वाइफ को काम कर रही है उन्हों पंजाई जार दी लिमिट दे रहे हैं जे कोई उन्हें आर्ती है तो यह किसी शावकार तों लोन लया हुआ हैं उन्हों रीपे करन दे लिगी इकलाख़ दा लोन दे किसाना नू वो करजे धी लाना तो बचौन वास दे क्योंकि शाहूकर तुझे कर्जा लया जान्दा है तो वो कर्जा किसान दी कबर तक देनाल जान्दा है क्योंकि उस तो जड़ा पिछा चुडाना बहुत मुश्धिल है और जड़ी तुसी कह रहे हो कि आसी उनू वो डारेक्ट पेमेंट कर रहे हैं, ताकि वो दी जड़ी बारगेनिंग पावर है मार्केट देपेच वो इंप्रूब हो सके, ताह वो जथे उनों कट पाते, जड़ी इंप्लिमेंट्स मिल सकतेने, उननों ले सके, यह बहुत वदिया सुहलत उसी किसाना नों प्रदान कर र जड़ी है कि 10,000,000 को देए hub, कि 10,000,000 को कुछी नाया लेनी है, तो उन तो कोई कुछा बोलेक्टि ना देए नालो तो यह नहीं इंप्लिमेंट अंदा, उनने एक शर्त रखी गई है कि 10,000,000 तक दे लो जागी है को जुत पर DR. तो एस तरह ही जे उना दी रिक्वाइर्मेंट एक क्रोड तक दी है ता पारत सरकार बनाओं सीजी टी एमसी एक स्कीम बनाई गई है छोटे रोजगारा लिए जिना दी एक क्रोड तक दी लोन दी रिक्वाइर्मेंट है उना दी गरंटी सरकार देंदी है तो ग्रण्टी कमिशन चार्ज कर देने और उनने ग्रण्टी देने ता उनना नो बैंक उत्व कवर करवा लन दें, बैंक कुछ अगर अकाउंट खराब हो जाए ता कुछ रिकावरी उद्रों आ जान दी, पूरी ते नहीं आ दी लेकिन पेचतर परसेंट उद्रों आ जान द और अदर्वाइस हो करजियां तो महरूम रह जान दे सी, तो थोड़े बैंक दाए बहुत चंगा उपराला है तांके पंजाब देविच छोटे उद्मी, खास करके पंजाब देविच छोटे उद्मी और जड़े स्वेर उजगार ते अपने आपनो लगाना चांदे ने, इना तो इलावा थोड़ी बैंक दी, जड़ी कर्जा देन सबंदी कोई विशेश होर भी तरजी है जिसना कि एजुकेशन है या कॉंजूमर लोन जित्ते जा रहे ने बैंक दे कोल हर स्कीम है, जो जिस चीज दी रिकार्मेंट है, वो हर चीज है, एजुकेशन लोन है, इंडिया स्टेडी करनवास्ते है, अबराड स्टेडी करनवास्ते है, जिन ना खर्चा है, ओद ना लिंक करके अमाउंट आफ लोन फिक्स किती जंदी है, और जड़ा च रहें, कार बनान लिए, कार खरीदन लिए, कोई नवा बिजनस शुरू करन लिए, हर किसं दी स्कीम बैंक दे कोल है, और बैंक जिस तरह ट्रेडर्स ने, दुकान दार ने, ओना दे लिए, पंजाब नेशनल बैंक ने स्कीम कर दी है, वो दा नाम रखे कुशल वियापारी कुशल वियापारी दे विच दस क्रोड तक दा करजा दुकान खरीदन लिए दे साथें, पहला न दसी बैंक लिमिट देंदा जिस समान खरीदन लिए, विया दुकान तो आप ले लो, किरायत ले ले लो, या अपनी खरीद लो, अजित उन्नों माल पर रहन लिए, लिमिट कोई मेटाडोर ट्रक के टेंपू खरीदना है, वो दे लिए पांच करोड दा दुकान खरीदी है, वो दा पंदराँ परसंट, पर चैतर लाख एस काम वास्ते वी दे लिए, उन्नों फरनिशिंग करो, अच्छी बनाओ दुकान, तो ऐस तरह दुकान दारां लिए स्कीम है इस तरह जे कोई बिजनस्मेन आलेडी बिजनस चला रहे है, उन्नों प्रॉपर्टी दे लोन चाहिए, तो असी ब्रांचा नो भी पावर देती है, कि ओ दो क्रोड तक दा ओडी लिमिट प्रॉपर्टी रखके दे सादेने, ता कि उन्नों मिल जाए लोने ते, तो जड़ी यह तो अड़ी quick clearance scheme है, कि तुसी बहुत जल्दी और बैंका नो तुसी authority दे देती है, branches नों कि ओ अपने level ते जल्दी नाल जड़े करजे हैं, इना वपारिया नो, दुकान दारा नो प्रदान कर रहे ने, ते एदे नाल जड़ा trading sector है, उन्नों एक हुलारा मिल रहे है, और यह बहुत पर डिगल है, कि तुसी उन्नों initial capital जड़ी है, उना दी finance कर रहे हो, जिसना तुसी दस्या कि इवन दुकान खरीदन वासे भी तुसी उन्नों करजे दे रहे हो, फरनिशिंग वासे भी करजे दे रहे हो, यह एक तरह दी हला शेरी है, तांके जड़े वपारी ने हो रग्यवाद के आर्थिक क्रियामा दे विच हिससा ले सकन, जिसना सी सब जान दियां कि केंदर सरकार जड़ी परधान मंत्री श्री नरिंदर मोधी जी दे अंतरगात छे महीने दा समा इसने लगपग पूरा कर लिया, और साधे परधान मंत्री जी होना दी एकोशिश र जिस तरह तुसी दस है कि विदेशी पूंजी एथे आरही है और होरवाद चाड़के आरही है अधर ली बैंक दी स्कीम है कि दरे बैंक गरंटी चाही दी है कि विदेशी पूंजी लगी तो बैंक गरंटी दे ने और जिडियां रिजर्व बैंक दी स्कीम है एक्स्टर्नल कमर्शियल बार्वेंगे नो केंदेने हैं विदेशी पूंजी लिए शौट दे विचे ECB कहली है ECB रेस करन दे लिए अगर बैंक गरंटी दी लोड पेंदी है या LC दी लोड पेंदी है ओदरों बारों इंपोर्ड करन दे लिए ओ पंजाब नेशनल बैंक दे रहा है साड़ा ट्रेड फाइनांस डिपार्टमेंट एदे लिए साड़ा फुल फ्लेच्ट स्विफ्ट अप्रशिंस ने और साड़ा लगबग दो रॉस वारले बैंकां देना अगरिमेंट है के 200 बैंक का दे विच साड़े अकाउंट ने असी दुनिया पार दे विच बिजनस कर सक और साड़े अपने बैंक दियां ब्रांचा भी लंडन यूके और दुबई और होंग कॉंग कॉंग वर्गे कंट्री विछ खुल चुकिया ने जड़ा अच्छा काम कार रही हैं तो इंपोर्ट दे लिए एक्सपोर्ट दे लिए बारों कैपिटल रेस करन दे लिए साड़े क आयातकारां ते निरे आतकारां नो प्रदान कार रहे हूं उन इस नवी सरकार ने एक जड़ी जनतनी उजना लगू किती है जड़ी की आम लोगां देना संबन देता है यह योजना तो तुसी की समय देओ कि आम लोगां नो किनना को फाइदा प्रापत होएगा ज़ना दे बैंक अकाउंट जड़े ने इस योजना दे अंतरगात खोले जा रहे हैं जड़ी साड़े परदान मंत्री जीने स्कीम पंदरां गरस्त नो लाल के लिए तो लाँच कीती है परदान मंत्री जन दन योजना तांसी पंजाब दे विचे देख्या है के लगबग हुए है और ड़ फीर आठड़ लाक करां दे अकाउंट की कोई स्बी मेंब्र दा श्कॉंड बैंक विच नहीं से सो ओधे चोम लाग बगग सारे अधे अकाउंट अशी होनो खोलत धेन और बाइमा भी तीन मंबर तो पहला पंजाब स्टेट 100% सेचुरेट हो जाएगी means हर हाउसोड दा एट लिस्ट एक बैंक अकाउंट जरूर है और असी एक हेल्प लाइन बनाई है टॉल फ्री हेल्प लाइन नंबर भी देता है जड़ा जड़ा नंबर है अपना एड्रेस दा सकता है बैंक दा दिकारी उननने कार जाके उननने अकाउंट खोल देगा और इस स्कीम सिर्फ अकाउंट खोलन तक सीमित नहीं है इदे विचो कस्टमर नो रुपे कार देता गया और उस रुपे कार दे उपर एक लग दी दुरगटना भीमा है फ्री है कोई उदा जो प्रीमियम है वो सरकार दे ऐस तरहीं कार दे एक मेंबर नो ती हजार दा लाइफ इंशोरेंस है जीवन भीमा किसी भी कार अगर मिस से आप होजन दी है तो उदे नॉमिनी नो ती हजार पे मिलनगे कार दे एक मेंबर मैं तो पूरे हाउसोल्ड दों तुसी एक फसलेटी दे रहा है एक मेंबर दी जीदी उमर अठारा तो साठ साल दे विच्छ है उन्हों ती हजार दी लाइफ इंशोरेंस मिलेगी जीदे को रुपे एक आड है उन्हों एक लाख दी एक्सिदेंट इंशोरेंस मिलेगी उन्हों ती हमर अठारा और साथर दे विच्छ होनी चाहिए और जड़ा होदे को रुपे एक आड है वह एक्टिव होना चाहिदा है आक्टिव मेंस उन्हों किदर नंकिदर 中国 45 चैनल एक वारेंस는데 आक्टिव रहा एक वरे जरूरर हुँद होज़ाइब ऑशी मेंस एक वारेंस ते लगाकर पिन नम्बर पाुए तो इसह मार्ण सी किता है ते ताँ यू एक्टिव बने जाएगा, तो उन्हों एक्टिव रखो, बैंक दे विचे जीरो बैलेंस ते ना रखो, जो जेए ची या करविच रखने हो, बैंक जमा कराओ, आदत पाओ बैंक दे विचे, रोटेट करन दी, ते ओधना तो उन्हों ओडी लिमिट भी मिलेगी पांच हजार तक दी ओडी लिमिट बैंक तो मिलेगी, और जिनने बैनिफिट सरकार दे रही है, सबसिडी है, चाहे वो एल पीजी गैस दी सबसिडी है, या मनरेगा दी पेमेंट है, या बडापा पैंशन है, या विड़ो पैंशन है, या स्कॉलर्शिप मिलना है, वो सार हर कारणों पहुंचे, ओदे लिए किता गया, कि हर कारणा एक अकाउंट जरूर बैंक चे खोल दे, ज्यादा होन ते चंग है, पर मिनिमम एक ते जरूर होगे, ठीक है, जी, सो मतलब ए स्कीम दे अंतरगा तुसी जिसना दस्या है, कि अठ लग तु ज्यादा नवे अकाउ की सुबयां दे विच वी, एस स्कीम देना, लोगां दिया, बैंकिंग हैबिट स्टेडिया ने, ओर डिवेलप होन गिया, और सेविंग्स मोबिलाइज होन गिया, और अल्टीमेटली ओ जड़ा पैसा है, देश्दे विकास विच कम आएगा, बैंक का दा रोल जिसना असी ह हुन बहुत डिसकस कीता, की बहुत एहम रोल अदा कर रहे ने, और मैंनू लगदा है की बैंकिंग खेतर भी किते ना किते कुछ समस्या आवा नाल भी जूज रहा है, और जड़ी समस्या अकसर चर्चा दा विशा बनी हुन दी है, की इना देकोल नॉन परफॉर्मिंग एस परफॉर्मिंग एस सम्बंदी दर्शका नू कुछ जांड कारी देऊं। वपार नू तक्का लगए है, बहुत सारे जिस तरह कोले दियां, खाना बंद हुएं, पावर सेक्टर नू प्रावलम आई, ऐस तरह किदरे हाड आगे, किदरे तबाही होगी, किदरे कुछ होगया, ओधिनाल वीट तक्का लगए है, और जदो इंडस्ट्री नू वपार अनू तक्का लगदा था, एन पी ए बदा, और ओ एन पी ए नू कंट्रोल करन दे लेई वी, रिजर्व बैंक ने और सेंट्रल गवर्मेंट ने कई स्कीमा बढ़ाई है, और उननू री स्ट्रुक्चरिंग करन दी फिसिल्टी दिती गई है, तो ओ री स्ट्रुक्चरिंग बैंकां द्वारो किती जा रही है, और मैं इस मोके दे जरूर कहना चाहूंगा, कि पंजाब एक ऐसी स्टेट है, जिते एन पी ए काट है, बाकी स्टेटां ने मकाबले चे, पंजाब चे एन पी ए काट है, और उदे नाली खेती बाड़ी दे वी चे, एन पी ए बहुत ही का चार पांच परसेंट भी हो जाना है, और मैं एक मांगे कि पंजाब दी एगरी कल्चर करके पंजाब दी हालत काफी अच्छी है, एन पी ए दे मामले है, तो इससे करके ही शायद थोड़ा बैंक जड़ा है, और किसाना नोर आती दरहां थे वदे रहे तो वदे रहे कर्जे जिते NPA element काटा है, उते रिस्क काटा है, तो उते व्याज भी काटा है, और बैंक दी जड़ी profitability है, उनों में एफेक्ट कार देने NPAs, ते मुलाकात दे अन्त विछ मैं एक स्वाल तो नों पुछना चाहांगी, कि जिसने असी साढ़ा जड़ा अर्थवस्ता है, उने जी कर नाइस बैंक्स ने, उनों थे की पर बाप या? सरकारी बैंक काँवल जादा, उनों परोसेदा परतीक नजरांदा, जो सरकारी बैंक जे अजे भी सर्विस अच्छी दें, ते कस्टमर प्राइवेट वाल नहीं जानदा, ताहीं जानदा, जदों वसी अत्वों सर्विस खराब देने हैं, या मिस्पीएव कर दें, तो मैं मिस्पीएवियर ते हुन नहीं हैं, पर कस्टमर सर्विस नों दिनों दिन होर बेतर किता जा रहे है, एक कॉंपीटीशन दा बेनिफिट होया, यह बहुत बद्या सूचिक है, कि क्वालिटी आसपेक नों तुसी इंप्रूब करनते जोर दे रहे हो, और जड़ा परोसा लो